हेलो फ्रेंड, नमस्कार और आदाब दोस्तों, मैं यूएस खान और आप देख रहे हैं History News TV. जैसे कि आप जानते हैं कि सहारा से जुड़ी हर एक लेटेस्ट न्यूज़ हम आप तक पहुंचाते हैं। जी हाँ दोस्तों, ऐसी न्यूज़ आज जो हम आपके लिए लेकर आए हैं वो सहारा सुब्रत राय और उसके पत्नी के खिलाफ एक वाद दाखिल किया गया है। पूरी खबर जागरण संवाददाता द्वारा आई है। ये पूरा मामला सिद्धार्थनगर में चिटफंड कंपनी के खिलाफ वाद दाखिल। आपसे अनुरोध है कि आप चैनल पर बने रहें ताकि आपको पता चल सके कि सिद्धार्थनगर जे एन एन सिद्धार्थनगर में प्रभारी सी जे एन व सिविल जज सीनियर डिवीज़न महेंद्र मौर्य की अदालत में शुक्रवार को एक चिटफंड कंपनी के मालिक और उनकी पत्नी तथा सत्रह अन्य लोगों के खिलाफ वाद दाखिल हुआ। अदालत ने मामले को संज्ञान में लेते हुए सुनवाई के लिए 10 अगस्त के लिए की तिथि निर्धारित की है। इस केस में अदालत ने पत्थर बाजार पुलिस से आ आख्या मांगी है कि अभी तक की जांच में क्या कार्रवाई हुई है। सिद्धार्थनगर जनपद पथरा बाजार में सहारा की फ्रेंचाइजी चलाने वाले एक सौ छप्पन तीन के तहत वाद दाखिल करते हुए आरोप लगाया है कि उनके माध्यम से क्षेत्र के दो छः हज़ार दो सौ छब्बीस लोगों ने कंपनी की विभिन्न योजनाओं में निवेश किया था। वर्ष 2019 में अधिकांश लोगों के निवेश की अवधि पूरी हो गई। वह पाँच करोड़ रुपए से ऊपर की धनराशि है। शिकायतकर्ता का कहना है कि जब धनराशि के लिए जब कंपनी क्षेत्रीय कार्यालय गोरखपुर व हेड ऑफिस लखनऊ के अधिकारियों से संपर्क किया तो उन्होंने हमको अनुशासनहीनता के आरोप में फ्रेंचाइजी से बेदखल कर दिया। इसके जमा धन को बिना उपभोक्ता को संज्ञान में दिए दूसरे पद मद में जमा कर दिया। यानी कि दोस्तों ये यहाँ पर 2019 में इन लोगों की मैच्योरिटी पूरी हो चुकी थी, लेकिन बिना निवेशकों के बताए इसको दूसरी कंपनी में कन्वर्ट कर दिया गया। यानी कि ये यहाँ पर एक बहुत बड़ा फ्रॉड किया गया। आगे खबर है कि शिकायतकर्ता का कहना है कि इस संबंध में पथरा बाजार थाना में तहरीर दी थी, लेकिन कोई कार्रवाई नहीं की गई। थाने पर कई बार गए, इस बार आश्वासन देकर वापस कर दिया गया। ऐसे में मजबूर होकर न्यायालय का सहारा लिया। कंपनी के प्रवक्ता का कहना है कि मामला कोर्ट में है, इस कारण हमा, हमारा बयान देना उचित नहीं है। तो दोस्तों यहाँ पर एक बड़ा पेचीदा मामला है जो 6226 लोगों का पैसा 2019 में उनकी मैच्योरिटी अवधि पूरी होने के बाद उन्हें पैसा नहीं दिया गया, अलबत्ता दूसरी अदर कंपनियों में कन्वर्ट कर दिया गया, जो उनकी इकाइयाँ खुली हैं उनमें कन्वर्ट कर दिया गया, जिसको निवेशकों को नहीं बताया गया। ये एक बड़ा मामला सामने आया है। तो इस मामले को लेकर यहाँ पर एक बहुत बड़ी वाद दाखिल किया गया है। तो दोस्तों, उम्मीद है कि आपको ये हमारी वीडियो पसंद आई होगी और वीडियो अगर पसंद आए तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें और साथ के साथ हमारी बेल आइकन का बटन दबाएँ ताकि ऐसी जो भी जानकारी हमारे पास है उसकी वीडियो पहुंचे सबसे पहले आपके पास। तो चलिए दोस्तों, मिलते हैं फिर किसी नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए यूएस खान को दे इजाज़त। धन्यवाद। जय हिंद, जय।